ये कहानी एक सुनसान Island से शुरू हुई है, जहाँ जुआ नामी लड़की होश में आई है। उसे कुछ याद नहीं आ रहा कि वो यहाँ कैसे आई। उसके इर्द गिर्द कोई इंसान भी नहीं तो यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूँढने के लिए वो इधर उधर भटकना शुरू करती है और तभी उसे रेत में पड़ी हुई एक बोतल नज़र आती है। इस बोतल को उठाते ही जो आपकी गुजरी हुई बातें याद आने लगी। वो यहाँ कैसे आई थी? ये बात थी एक हफ़्ते पहले की, जहाँ वो अपने घर पर थी। उसे एक अननोन नंबर से एक Island पे होने वाली पार्टी का इनविटेशन मिलता है, जो कि बिल्कुल फ्री था। जोआ बगैर कुछ सोचे समझे वहाँ जाने के लिए हाँ कर देती है। हालाँकि ट्रिप के रूल्स भी काफ़ी अजीब थे। पहला ये कि वो इस ट्रिप की लोकेशन के बारे में किसी दूसरे को नहीं बता सकती थी और दूसरा ये कि वो अपने साथ इस ट्रिप पर किसी को लेकर भी नहीं आ सकती थी। इन रूल्स को एक्सेप्ट करने के बावजूद भी जोहा पार्टी में अपने फ्रेंड को ले जाने का डिसाइड करती है और पहुँचती है उस सीक्रेट जगह पर जहाँ कंपनी ने उसे बुलाया था। इसी लोकेशन पे इन्हें एक और लड़का भी मिलता है और फिर वो ड्रोन उन्हें एक कमरे तक ले आता है जहाँ बहुत सारे लोग थे और उन्हें उसी पार्टी का इनविटेशन मिला था। कुछ देर बाद यहाँ कंपनी की गाड़ी आ जाती है उन्हें Island पे ले जाने के लिए, जिसमें बैठकर ये लोग मस्ती करते हुए पहुँचते हैं एक बीच पर, क्योंकि आगे का सफ़र इन्हें बोट से तय करना था। यहाँ बोट में उनकी आइडेंटिटी चेक हो रही थी, जो देख जुआ की फ्रेंड डर जाती है, क्योंकि उसके पास पार्टी का इनविटेशन नहीं था, पर वो अब उसे पार्टी में ना जाने देते। लेकिन हैरान कुन तौर पर ये मास्क पहने हुए लोग उन्हें रोकते भी नहीं और फिर कुछ ही देर बाद पार्टी में आए सभी लोगों का मोबाइल फ़ोन ले लिया जाता है। मोबाइल फ़ोन लेने वाली बात सभी लोगों को अजीब लग रही थी, पर ये लोग आधे रास्ते में आ चुके थे और कंपनी की बात मानने के अलावा इनके पास कोई रास्ता भी नहीं था। तकरीबन एक घंटे की इस बोट के सफ़र को एंजॉय करते हुए आखिरकार ये उस Island पे पहुँच ही गए जहाँ इन्हें पार्टी करनी थी। यहाँ आकर सभी लोगों को डिजिटल बैंड पहनाए गए। इन्हें यहाँ पार्टी करने में बहुत मज़ा आ रहा था। पार्टी करते करते रात भी हो चुकी थी, लेकिन ये लोग थके नहीं थे। यहीं पर जोआ को एक डनियन नाम का लड़का मिलता है, जिसके वो काफ़ी करीब आ जाती है। कुछ ही देर बाद यहाँ पार्टी में एक बहुत बड़ा होलोग्राम चलता है, जो कि एस्ट्रिड नाम की एक औरत का था, जो बताती है कि ये लॉन्च पार्टी हमारी सॉफ्ट ड्रिंक कंपनी की है। हमने इस पार्टी में सौ लोगों को बुलाया है, लेकिन इन सौ लोगों में से सिर्फ़ पाँच खुश नसीब ही हमारी न्यू सॉफ्ट ड्रिंक को टेस्ट करेंगे। इन पाँचों लोगों के नाम में जोआ का नाम भी था। पाँचों को ड्रिंक दी जाती है, ये लोग उस ड्रिंक को पी लेते हैं, जबकि दूसरी तरफ़ दिखाया जाता है कि जोआ की फ्रेंड जो उसके साथ शहर से आई थी, वो उसे ढूंढ रही थी। उसे ढूंढते ढूंढते वो इस पार्टी के पास बनी एक कैंप में चली जाती है, जहाँ उसने देखा कि पार्टी के ऑर्गेनाइजर्स यहाँ एक अहम आदमी को मार रही है। वो उसका सर बार बार पानी में डुबा रहे थे, जो देखकर ये लड़की बहुत ज़्यादा डर गई और जोआ को ढूँढने के लिए उसकी तरफ़ भागी, जबकि दूसरी तरफ़ जोआ को तो उस ड्रिंक पीने की वजह से होश ही नहीं था। उसे अब हेलुसिनेशंस होने लगे थे। यानी अजीब और गरीब चीजें नजर आ रही थी। वो इधर उधर भटकते हुए एक पहाड़ी तक पहुंची। इससे पहले कि वो उस पहाड़ी से गिर जाती, जहां एक आदमी उसकी जान बचाता है और फिर उसे यही छोड़कर चला जाता है। सुबह होने तक जुआ यही पड़ी रही। इसके बाद वही सीन दिखाया जाता है जो हमने सीरीज के शुरू में देखा, जहाँ जुआ को कुछ याद नहीं है और उसे अब वही बॉटल मिली है जिसकी ड्रिंक उसने रात में पी थी। जुआ पूरे Island पे घूमी। उसने देखा कि पार्टी में आए सभी लोग जा चुके थे। अब किस्मत से उसे वो चार लोग मिल गए जिसने उसके साथ ही कंपनी की ड्रिंक पी थी। ये चारों मिलकर पूरे Island पे घूमते हैं, इन्हें कुछ नहीं मिलता। घंटों के इंतजार के बाद उन्हें ये बात कंफर्म हो जाती है कि पार्टी में आए सभी लोग उन्हें यहाँ छोड़कर वापस जा चुके हैं। इस वक्त पर उनके पास एक ड्रोन आता है। ये ड्रोन उन्हें इसी Island के दूसरी तरफ बने एक आलीशान मेंशन में लेकर आता है। ये देख सभी लोगों को हैरानी हुई कि इस Island के ऊपर बहुत से लोग रह रहे थे, जिनकी लीडर एस्ट्रिड नाम की वही लड़की है जिसका रात पार्टी में हमने होलोग्राम देखा था। एस्ट्रिड उन्हें बताती है कि शायद गलती से रात में बोट तुम लोगों को यही छोड़ गई है, पर आप लोग परेशान ना हो, वो बोट आप लोगों को यहाँ लेने जरूर आएगी। जब तक बोट नहीं आती आप लोग यहाँ रह सकते हैं। उसकी ये बात सुनकर जोआ को काफी तसल्ली मिलती है और तभी उसे अपनी दोस्त का ख्याल आता है जो उसके साथ शहर से आई थी। पता नहीं वो वापस गई भी कि नहीं। जो अपने रूम में आती है जहाँ उसे दो लोग मिलते हैं। इनमें से एक निको नाम का वही लड़का था जिसने रात में जोआ को पहाड़ी से गिरने से बचाया था। जोआ ने यहाँ उसे thanks किया अपनी जान बचाने के लिए और फिर ये दोनों बातों में लग गए। ये दिन तो उनका अच्छा गुजरा और अब जब अगले दिन इन लोगों ने यहाँ पे रहने वालों से बोट के बारे में पूछा तो इन्हें बताया गया कि समुद्र में बड़ी लहरें होने की वजह से बोट को किनारे तक लाया जाना मुश्किल है, उन्हें एक दो दिन का इंतजार और करना पड़ेगा। इन लोगों के पास कोई और चारा भी नहीं था कि वो इनकी बात पे भरोसा कर रहे थे, लेकिन इन पांचों में से एक लड़की को Island वालों पर शक हो गया। खैर ये लोग अब Island पे घूमने के लिए चले गए और यहाँ पर जोआ को वो लड़का दिखा जिसको पिछली रात उसने अपने दोस्त के साथ देखा था। वो इस लड़के से जाकर अपने दोस्त के बारे में पूछती है, लेकिन वो लड़का बड़े गुस्से में बदतमीजी से उसे जवाब देता है कि मैं इस नाम की लड़की को नहीं जानता। जोआ अब डर चुकी थी, उसे भी Island के लोगों पर शक हो रहा था। इस सब के बाद जोआ दोबारा Island के मेंशन में आ गई, जहाँ वो देखती है कि एस्ट्रिड इस Island के सभी लोगों को योगा करवा रही है। जोआ को तो इन चीजों में कोई इंटरेस्ट नहीं था, पर एस्ट्रिड के कन्विंस करने पर वो आ जाती है। जिसके बाद एस्ट्रिड ने जोआ से उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में सवाल किए, जिसके जवाब में जोआ ने बताया कि उसका बचपन बहुत ही मुश्किल से गुजरा। उसकी मॉम ड्रग एडिक्ट थी, इसी वजह से जोआ को खुद अपना भी और अपनी बहन का भी ख्याल रखना पड़ा। ये सब सुनने के बाद एस्ट्रिड उसे हौसला देते हुए गले लगाती है। इस सब के बाद Island के लोग इन पांचों को बताते हैं कि कल को कंफर्म आप लोग की बोट आ जाएगी और आप लोग यहाँ से बाहर जा पाएंगे। लेकिन वो लड़का जिसे Island वालों पर शक था वो अभी भी उनकी बातों का एतबार नहीं करता। जबकि दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि बाकी चारों लोग तो Island के लोगों से काफी घुल मिल चुके थे।
जोया की निको नाम की एक लड़की के साथ दोस्ती हो गई थी, जबकि जोया के दूसरे साथी को Island पर रहने वाली एक लड़की से प्यार हो गया था। दिखाया जाता है कि अब एस्ट्रिड ने इन पांचों के यहाँ से जाने के लिए फेवरेट पार्टी का इंतजाम किया हुआ था। पर जब सब लोग पार्टी में बिजी थे तो जोआ का वो साथी जिसे Island वालों पे बिल्कुल एतबार नहीं था, वो यहाँ से निकलने में लग जाता है। Island के किनारे पे आके उसने दूर से आती एक बोट देखी जिसमें इस Island पर रहने वाले लोगों के लिए सामान आया था। ये बोट इस लड़के के लिए एक उम्मीद थी। उसे इस Island से बाहर जाने का रास्ता मिल गया था, पर यह बात वो अपने सभी साथियों को बताने जाता है। लेकिन जब कोई इसकी बात नहीं सुनता तो वो अकेला ही Island के किनारे पे आके छुपते छुपाते तैरते हुए उस बोट के अंदर घुस जाता है। रात थी, इसीलिए वो सो गया था। जब सुबह उसकी आंख खुली तो Island की एक लड़की उसे देख चुकी थी। वो उसे कुछ बोलने का मौका ही नहीं देती और अपने एक गैजेट से उसको मार देती है और फिर इसी लड़की की डेड बॉडी के साथ दोबारा इसी Island पे वापस आ गई। और यहाँ पर अब इस Island का सच रिवील होता है। इस Island पे रहने वाले सभी लोग एक कम्युनिटी है जिनकी लीडर एस्ट्रिड है। उसी ने अपने Island के कुछ लोगों को ये काम दिया कि बाहर से आने वाले लोगों के साथ दोस्ती करके उन्हें इस Island पर रहने के लिए कन्विंस किया जाए। दिखाया जाता है कि अगली सुबह सुबह जल्दी उठ गई है क्योंकि आज शिप आने का दिन है। वो जल्दी से जाकर अपने सभी साथियों को उठाती है, पर उसे अपना पांचवा साथी नहीं मिलता। जोआ का दूसरा साथी उसे बताता है कि रात उनके साथी ने उनसे इस Island से भाग जाने की बात की थी, शायद वो भाग गया होगा। ये सुन वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है, पर अब वो किसी भी हाल में इस Island से निकलना चाहती है। साथ ही जोआ के ग्रुप के दो लोग एस्ट्रिड की कम्युनिटी का हिस्सा बनने के लिए मान गए। दिखाया जाता है कि एस्ट्रिड हमेशा इस Island पर रहने के लिए उनसे एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा रही है, जबकि सीन कट होकर हमें शहर का सीन दिखाया जाता है। जोआ की बहन जोआ के लिए बहुत ज्यादा परेशान है। उसने अपनी मॉम के साथ मिलकर जोआ की मिसिंग रिपोर्ट भी पुलिस में करवाई, लेकिन पुलिस फिर भी उसकी बहन को नहीं ढूंढ सकी। अब जो भी करना था जोआ की बहन को खुद ही करना था। वो जोआ को रूम चेक करती है और यहाँ उसे जोआ का एक और मोबाइल मिल जाता है जिसमें डैनियल नाम के लड़के के मैसेजेस आ रहे थे। डैनियल वही लड़का था जो इस सीरीज के शुरू में पार्टी में ही जोआ से मिला था। वो और जोआ काफी करीब आ गए थे। डैनियल की इन मैसेजेस से जोआ की बहन को जोआ के Island पे जाने के बारे में पता चला और उस Island का पता चलाने के लिए उसने डैनियल नामी इस लड़के से मिलने का फैसला किया। सीन कट होकर दोबारा Island का सीन दिखाया जाता है जहां अभी तक जोआ को कोई बोट लेने नहीं आई, जहां इनकी कम्युनिटी का दोबारा से योगा सेशन शुरू हो चुका है। सभी लोग बैठे हुए हैं और इस मर्तबा एस्ट्रिड एक दूसरे लड़के से उसके पास के बारे में बात करने को कहती है। वो लड़का थोड़ा हिचकिचाता है और फिर बता देता है कि बचपन में उसकी लापरवाही की वजह से उसकी बहन की डेथ हो गई थी और इसी वजह से उसकी मॉम ने आज तक उससे बात नहीं की। इससे पहले कि एस्ट्रिड उसे हौसला देती, जोआ गुस्से में उठ खड़ी होती है और कहती है कि एस्ट्रिड की सारा ढोंग रचा रही है, वो हमें इसी Island पे रोकना चाहती है, मैं जानती हूँ। साथ ही उसने कम्युनिटी के बाकी लोगों पर भी गुस्सा करना शुरू कर दिया जो बार बार इनको लारन कर रहे थे कि इनको वापस घर ले जाने के लिए एक बोट आने वाली है। जो गुस्से में वहाँ से उठ के दूर चली आई। उसके पीछे पीछे उसका दोस्त निको भी यहाँ आया। उसके गुस्से को ठंडा करते हुए निको ने उससे कहा कि अगर तुम इस आइलैंड की सच्चाई जानती हो तो रात में मुझसे मिलना। रात होने पर निको उसे ज़मीन के नीचे एक गुहार में ले गया, जहाँ लकड़ियों के ऊपर एक डेड बॉडी रखी हुई थी। ये किसी और की नहीं, बल्कि जुआ की उसी दोस्त की थी, जिसके साथ वो इस आइलैंड पे आई थी, जिसे देखते ही जुआ चीख चीख कर रोने लगी, जिसके साथ इस सीरीज़ की कहानी यही खत्म हो गई और इस सीरीज़ के दूसरे सीज़न को बिल्कुल इसी सीन से शुरू किया गया, जहाँ अभी भी जोआ अपनी दोस्त के लिए रो रही। यहाँ जोआ ये जान पाई है कि उस रात जब उसे लगा कि उसकी दोस्त उसे छोड़कर इस आइलैंड से जा चुकी है, असल में उस रात उस लड़की का मर्डर कर दिया गया था। जोआ ने अपनी दोस्त के मरने के गम में कई दिन यहाँ बेड पे ही गुजार दिए। इसी रात यहाँ पर एक बहुत बड़ा तूफ़ान जोआ के साथ आइलैंड के दरमियान में मिलकर खड़े हो जाती है ताकि इस तूफ़ान से वो बच सके। इसी रात जोआ एक बेल नामी लड़की से मिली, जिसने जोआ को इस आइलैंड की सच्चाई बताना शुरू की। उसने बताया कि हमारी कम्युनिटी में एक लिंक का वर्ड यूज़ होता है, जिसका मतलब मैं तुम्हें समझाती हूँ। जब भी इस आइलैंड पे हफ़्ते दो हफ़्ते बाद नए लोग आते हैं, उनके साथ कम्युनिटी का एक लोकल आदमी जुड़ने की कोशिश करता है, ताकि वो उसे इस आइलैंड पर रहने के लिए मना ले। वही बताती है कि तुम्हारा लिंक निको है और जितना हो सके तुम उससे दूर रहो। ये बात जानकर जोआ काफ़ी परेशान हो गई। जोआ अब गुस्से में निको के पास जाती है और उनसे इन सारी बातों के बारे में पूछती है और कहती है कि तुमने मुझे मैनिपुलेट करने की कोशिश की है ना। सारी सच्चाई जोआ के मुँह से सुनने के बाद निको को इस बात का यकीन हो गया कि कोई तो कम्युनिटी के अंदर का बंदा ये सारे राज फाश कर रहा है। ये बात बताने के लिए वो एस्ट्रिड के पास गया और यहाँ हमें पता चलता है कि एस्ट्रिड के कहने पे ही जोआ की दोस्त को मरवाया गया था और एस्ट्रिड के ही कहने पर निको ने जोआ को उसकी फ्रेंड की डेड बॉडी दिखाई थी ताकि निको उसे डरा कर इस आइलैंड पे रोक सके। लेकिन अब निको एस्ट्रिड से कह रहा था कि ये तो मुझे लगता है कि हमने ये काम गलत कर दिया। वो तो दोस्त की डेड बॉडी देखने के बाद और भी ज़्यादा डर चुकी है और यहाँ से जाने के बारे में बात कर रही है। एस्ट्रिड कहती है कि अगर जोआ इस आइलैंड से बाहर चली गई तो वो हमें पकड़वा सकती है, हमें उसे खत्म करना पड़ेगा। अब एस्ट्रिड ने जोआ को अपने रूम में बुला लिया और पीछे ही अपनी इंस्पेक्टर को भी, जो उसे अपने गैजेट से मार देते। एस्ट्रिड से बातें करते करते चुपके से इंस्पेक्टर उसके पीछे आ गई। उसके सर के ऊपर वो अपना गैजेट रखते हुए उसे मारने ही वाली थी कि तभी जोआ बोल गई, एस्ट्रिड मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ, शायद मैंने हम बहुत बदतमीजी कर ली है और अब मैं आपकी कम्युनिटी का हिस्सा बनना चाहती हूँ। उसकी ये बात सुनते ही एस्ट्रिड पीछे वाली लड़की को जोआ को ना मारने का इशारा कर देती है। जोआ जो कि जान गई थी कि ये लोग उसे मारने वाले हैं, अपनी जान बख्शते देखकर उसे भी सुकून का सांस मिला और वो अपने रूम में वापस आ गई जहाँ निकू था। उसके साथ बातों ही बातों में जोआ को ये पता चला कि जोआ के बारे में सब कुछ एस्ट्रिड को निको ने बताया है। ये बात जानकर वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा हुई।
जोआ अब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुकी थी, वो अपना बदला लेना चाहती थी। इसीलिए रात में उसने सबके सोने का इंतज़ार किया और फिर एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से निको को मारने के लिए पहुँची। इससे पहले कि वो निको को मार पाती, उसी की दूसरी रूममेट क्लोडिया उसे देखकर उसे रोक देती है। उसके मुँह पे हाथ रखते हुए वो उसे पीछे की तरफ़ लेकर आई। क्लोडिया ने सुबह होने पर उसे बताया कि उसके बॉयफ्रेंड ने भी यहाँ से भागने की कोशिश की थी, पर कम्युनिटी के लोगों ने उसे मार दिया। पर अब मैंने भी यहाँ से निकलने का प्लान बना लिया है। तुम्हारी तरह ही हर कुछ हफ़्ते बाद नए लोगों को इस Island पे लाया जाता है ताकि वो एस्ट्रिड की कम्युनिटी का हिस्सा बन जाए और जिस दिन उन लोगों को यहाँ लाया जाएगा, उन्हीं की बोट में छुप कर हम यहाँ से भाग जाएँगे। जुआ को किनोरिया का ये आइडिया काफ़ी पसंद आता है और वो ये आइडिया जाकर अपने बाकी साथियों को बताती है। साथ ही उसने इन सबको Island का सारा सच भी बता दिया, जो जानकर ये लोग भी शौक हो चुके थे। खैर, अब दिखाया जाता है कि रात में एस्ट्रिड के हस्बैंड ने अपनी एक एनिवर्सरी की पार्टी रखी है। एस्ट्रिड के हस्बैंड यहाँ एस्ट्रिड के प्यार के लिए एक स्पीच दे रहे थे कि तभी अचानक कोई उनका सॉफ्टवेयर हैक कर लेता है, जिसके ज़रिए उन्हें एस्ट्रिड को मारने की धमकी मिलती है। ये चीज़ इन सबको काफ़ी परेशान कर गई थी, इसीलिए अब कम्युनिटी के सारे मेंबर्स इस मामले का पता चलाने के लिए बैठ जाते हैं। इस कम्युनिटी की हेड मेंबर्स में से एक लड़की जो कि हैकिंग जानती थी, वो एस्ट्रिड को बताती है कि दूसरा हैकर बहुत पहुँचा हुआ है और मैं उसके सिस्टम तक नहीं पहुँच पा रही। ये लोग अब फैसला करती है कि ये इस कम्युनिटी के किसी एक मेंबर को मारकर उस हैकर तक अपना पैगाम पहुंचाएँगे और उन्हें बताएँगे कि एस्ट्रिड कितनी खतरनाक है। असल में एस्ट्रिड एक कर्व की मेंबर है। कुछ लोग जोआ को मारने का कहते हैं तो कुछ लोग जोआ की रूममेट क्लोडिया को, जिसके बाद दिखाया जाता है कि रूम में से क्लोडिया को दो इंस्पेक्टर गिरफ़्तार कर रहे हैं। जोआ समझ चुकी थी कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। वो इन लोगों से पूछती है कि आखिर आप क्लोडिया को कहाँ लेके जा रही है। लेकिन ये लोग जोआ को खामोश रहने का कहते हुए क्लोडिया को लेकर यहाँ से निकल जाते हैं। एक पहाड़ की चोटी पर ले जाकर इन लोगों ने अपने मेटल डिवाइस के ज़रिए क्लोडिया की जान ले ली। तो सीन कट होकर दूसरी तरफ़ हमें दिखाया जाता है कि शहर में लोग अपने गुमे हुए प्यारों का पता चलाने में लग चुके हैं। एक आदमी ने अपने बेटे को ढूँढने के लिए एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर को हायर किया। इस इन्वेस्टिगेटर ने अपना काम शुरू किया और जल्द ही उन सभी लोगों की लिस्ट निकाल दी जो उस आदमी के बेटे के साथ गायब हुए थे और इसी के अंदर जोआ का भी नाम था। इसलिए उन्होंने जोआ की फैमिली को कांटेक्ट करने का फैसला किया। यहाँ जोआ की बहन तो खुद ही जोआ को ढूंढ रही थी। वो फाइनली अब डैनियल नाम के उस लड़के से मिली जो जोआ के साथ पार्टी में गया था और वापिस शहर भी आ चुका था। उसने जोआ की बहन को सारी पार्टी की बात बताई कि कैसे उन्हें मैसेज आया, वो लोग Island पे गए, वहाँ पार्टी हुई, जिसके बाद ये लोग वापस आ गए। इस लड़के ने जोआ की बहन को एक रिस्ट बैंड भी दिया जो उन्होंने वहाँ जाते ही पहना था। जैसे ही जोआ की बहन ने इस रिस्ट बैंड को टच किया, वो एक्टिवेट हो गया और इसकी खबर Island के लोगों को लग गई। जोआ की बहन डैनियल नामी आदमी को शुक्रिया कहते हुए अपने घर आ गई, जिसके बाद डैनियल को Island के लोगों ने किडनैप कर लिया। वो उसे एक वीरान जगह ले गए और उससे रेस्टोरेंट से भेजे हुए सिग्नल के बारे में पूछने लगे। पहले पहले तो उसने कुछ नहीं बताया और फिर ज़्यादा मार खाने पर उसने कम्युनिटी के लोगों को बताया कि जोआ की बहन जोआ को ढूँढने की कोशिश कर रही है। ये बात सुनने के बाद कम्युनिटी के लोगों ने उसे मार दिया। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि जोआ के साथ उसके चारों ग्रुप के मेंबर्स एक रिचुअल परफॉर्म कर रहे थे। उन्हें यहाँ चलते हुए कोयनों के ऊपर से चलकर अपने हाथ पे एक टैटू भी बनवाना था, जो उनकी कम्युनिटी का था। इन दर्द भरे कामों को करके उनकी हालत काफ़ी खराब हो रही थी, लेकिन यही काम करने के बाद वो लोग इस कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते थे। अब इन्हें एक पेंडेंट दे दिया गया था, जो इस बात का सबूत था कि ये लोग फाइनली इस कम्युनिटी का हिस्सा बन चुके हैं। इनके हाथ पे जो टैटू बनाए जा रहे थे, असल में वो स्टार रेटिंग थी। एक स्टार का मतलब था कि ये लोग कम्युनिटी के मेंबर हैं। दो स्टार का मतलब था कि ये लोग कम्युनिटी के मैनेजमेंट का हिस्सा है और तीन स्टार का मतलब था कि ये लोग कम्युनिटी के हेड मेंबर्स में शामिल हो गई हैं। अब कुछ दिनों का वक्त गुजरा। अब यहाँ पर वक्त के साथ साथ जुआ के ग्रुप के तरह ही और लोग भी आते गए। उन्होंने यहाँ पर वक्त गुजारना शुरू कर दिया और उनमें से ही बहुत से लोगों को कम्युनिटी का हिस्सा भी बनने दिया गया। इस सबके साथ साथ जुआ और बेल की दोस्ती भी काफ़ी अच्छी हो गई, जिसने उसे इस कम्युनिटी के बारे में बताया था। बेल ने इस मत पर जुआ को बताया कि वो इस Island की जेबर लोगों की मेंबर है, जो यहाँ के लीडर्स को हटाने का काम करते हैं। एक तरह की ऑपोजिशन है ये लोग। वो जोआ को भी अपने साथ लेने को कहती है, पर जोआ उसे इनकार कर चुकी थी। साथ ही जोआ ने उसे यह भी बताया कि वो अपने लोगों के साथ यहाँ से भागने का प्लान भी कर चुकी है। मैं जानती थी कि उसका यहाँ से जाने का प्लान कामयाब नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी उसने उसे डिमोटिवेट नहीं किया, बल्कि हौसला दिया, यहाँ तुम कामयाब हो जाओगी। सीन कट होकर दिखाया जाता है कि रात में कोई अनजान आदमी एस्ट्रिड के ऊपर हमला करने के लिए आया। इससे पहले कि वो एस्ट्रिड को मार देता है, यहाँ एस्ट्रिड के हस्बैंड उठ जाते हैं। वो अपने बेबी को बचाने की कोशिश करते हैं और इस आदमी से लड़ने लग जाते हैं। यह आदमी बड़ी चालाकी से इस आदमी को चाकू मारते हुए यहाँ से भाग जाता है। एस्ट्रिड अब अपने हस्बैंड को लेकर हॉस्पिटल जाने लगती है। वो यहाँ अपनी कम्युनिटी की क्लिनिक नहीं गई थी, बल्कि वो इसी Island पे बने दूर एक हॉस्पिटल में गई थी, जहाँ उसका इलाज कर दिया गया था। इसके अगले दिन हम देखते हैं कि एस्ट्रिड ने दोबारा अपनी कम्युनिटी की मीटिंग बुलाई, लेकिन इसमें उसने अपने हस्बैंड पे होने वाले हमले के बारे में किसी को नहीं बताया। इसके बजाय उसने बताया कि हमारे Island पे नए लोग आने वाले हैं, इसलिए आप सबको अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करनी होगी। हर किसी को कोई ना कोई काम दिया गया ताकि लोगों को अपनी कम्युनिटी में जमा करने का ये बुरा प्लान उनका आसानी से पूरा हो सके। ये खबर सुनते ही जोहा और जोहा का साथी तो काफी खुश थे, क्योंकि अब वो टाइम आ चुका था जिसका ये लोग इंतजार कर रहे थे। ये लोग फाइनली इस Island से बाहर जा सकते थे अब। लेकिन उनकी ये खुशी तब गम में बदली जब उन्हें पता चला कि पार्टी में उन्हें मेन जगह पे काम करना है। वहाँ पे कैमरा भी लगे हो सकते थे, यानी इनके ऊपर भरपूर नजर रखी जा सकती थी। जोआ जो काफी दुखी थी और बीच में बैठी थी, उसके पास अब उसकी दोस्त बेल आती है जुआ अपनी सारी प्रॉब्लम उसे बताती है कि कैसे वो तो यहाँ से भागने का प्लान कर रही थी, लेकिन अब उसकी ड्यूटी मेन पार्टी साइड पर लगा दी गई है, जहाँ से सब लोग उसके ऊपर नजर रखेंगे। तब बेल उसकी मदद करने का फैसला करती है और कहती है कि तुम अपने प्लान पे फोकस करो, वहाँ लोगों का ध्यान भटकाने का काम मैं कर लूंगी। फाइनली अब लोगों की बोट भी यहाँ तक आ गई, पार्टी शुरू हो गई। जोआ और जोआ का साथी बगैर किसी को शक दिलाए कई घंटे यहाँ खामोशी से काम करते रहे। फाइनली अब वो टाइम आ चुका था जब जोआ को अपना प्लान पूरा करना था। उसकी दोस्त बेल उसका यहाँ साथ देने वाली थी। उसकी कम्युनिटी के जितने रिबल मेंबर्स थे उसने सबको साथ मिलाते हुए यहाँ पर एक शॉर्ट सर्किट करवा दिया, जिससे यहाँ अफरा तफरी मच गई। इस चीज का फायदा उठाते हुए जोआ का दूसरा साथी पहाड़ी की दूसरी तरफ गया। उसने वहाँ से रेत हटाई और वहाँ उसे एक ऑक्सीजन सिलेंडर पर मास्क मिला जो बेल ने ही उनके लिए वहाँ रखे थे, जिसको लगाने के बाद वो पानी के अंदर छुपते हुए बोट तक पहुंच गया। बोट में चढ़ते ही अब उसके सामने आयरलैंड का ड्रोन आ चुका था। ये देखकर वो घबरा जाता है। उसे लगता है कि अब आइलैंड वाले उसे मार देंगे, लेकिन ड्रोन का कंट्रोल उसकी गर्लफ्रेंड के हाथ में था और गर्लफ्रेंड इस कम्युनिटी की हेड मेंबर थी। उसे समझ नहीं आता कि वो क्या करे। वो अपने इस दोस्त को मारकर कम्युनिटी के लिए अपनी वफादारी निभाए या फिर अपने दोस्त को बचाए, और वो आखिर में अपने दोस्त को जिंदा छोड़ देती है और इस ड्रोन को यहाँ से हटा देती है। सभी लोगों को चकमा देते हुए जुआ भी अब उसी पहाड़ी के पीछे आई जहाँ से उसके साथी को ऑक्सीजन सिलेंडर मिला था। इससे पहले कि वो भी ऑक्सीजन सिलेंडर पहनकर यहाँ से भागती, इस कम्युनिटी का एक मेंबर उसे देख चुका था। वो उसे यहाँ पर मारने की कोशिश करता है। इससे पहले कि वो अपना काम पूरा कर देता, यहाँ पर जोआ का दूसरा साथी आकर पीछे से उस पर हमला करके उसे मार देता है। मौका पाते ही अब जोआ भी पानी के अंदर छलांग लगा चुकी थी। फाइनली ये लोग इस आइलैंड से बाहर जाने वाले थे। इससे पहले कि वो बोट पे चढ़ती, उसे दूसरी बोट में कोई जाना पहचाना इंसान नजर आता है जो उसकी बहन थी और इस पार्टी में आ चुकी थी। अपनी बहन की जान बचाने के लिए अब उसने अपनी जान को दाव पे लगाने का फैसला किया और इस आइलैंड पे ही रुकी रह गई। और यही दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।